दोस्तों नमस्कार। जैसा कि आप अपने तस्वीर पर देख ही पा रहे होंगे कि Jharkhand राज्य के Bokaro और Dhanbad ज़िले में, Dhanbad तो केवल नाम का है, अभी तक जो खबर आ रही है, जो तस्वीरें दिख रही है, वो केवल Bokaro ज़िले से आ रही है। इसमें बहुत ज़्यादा हंगामा लोगों ने बरपा हुआ है और इनका कहना है कि जो ज़िलेवार नियुक्ति का जो पत्र बाद में Jharkhand सरकार के द्वारा जारी किया गया, तो उसमें क्षेत्रीय भाषा में Bhojpuri और Magahi और अंगिका को Bokaro और Dhanbad ज़िले में ऐड कर दिया क्षेत्रीय भाषा के कहने, मतलब क्षेत्रीय भाषा का दर्जा देते हुए। तो इसमें भी कई सारे मैथिल खुश हैं कि देखो तुम्हारे अंगिका को के बारे में ऐसे ऐसे झारखंडी बोल रहे हैं। देखो बेटा मैथिलों, जो अंधे होते हैं ना, उन्हें इस बात से अवगत होना चाहिए कि वो देख नहीं सकता। उसके प्रति सभी लोगों का का सांत्वना होता है, लेकिन यदि वो आँख वालों को देखकर हंसे कि देखो ये उसको देख कर के अगर वो हंस रहा है, तो लोग फिर उसको क्या समझेंगे आप जान ही सकते हैं। तो यहाँ पर मैथिली का नामो निशान नहीं है कहीं Jharkhand में पूरे। जब Bhojpuri, अंगिका, Magahi, मैथिली इन सभी भाषाओं को हटाया गया था जे एस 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 सी से और सभी चीज़ों से, तो Bhojpuri, अंगिका, Magahi को तो ऐड कर दिया गया, लेकिन मैथिली को बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। बात भी सही है, मैथिली बोली नहीं जाती है Jharkhand में कहीं। और जब फिर से अमेंड करके जारी किया गया तो उसमें Bokaro और Dhanbad ज़िला को एक्स्ट्रा में ऐड करके Bhojpuri, Magahi, अंगिका को ऐड कर दिया गया। तो उसके कारण वहाँ पे बहुत ज़्यादा झारखंडी लोग मतलब कि हंगामा बरपे हुए हैं। बहुत बड़ा आंदोलन भी नहीं है, एक मतलब ये समझ लें कि 100-200 लोगों का मुश्किल से आंदोलन है, या उससे 200 भी मुश्किल से ही हो पाएगा, 100-150 समझ लें आप। तो ये आंदोलन में उन लोगों का ये कहना है, जहाँ तक कि मैं वीडियोस में बहुत सारे देखा हूँ, कि क्षेत्रीय भाषा का दर्जा इन ज़िलों में Bhojpuri, Magahi, अंगिका को नहीं देना चाहिए।
उस पर भी आपको अंगिका का नाम बहुत कम लोग लेते हुए मिलेंगे। ज़्यादातर लोग भोजपुरी और मगही बोल का नाम ले रहे हैं। अंगिका का इसलिए नाम कम लिया जा रहा है क्योंकि अंगिका Jharkhand में दूसरे ही ज़िलों में, Bokaro Dhanbad में नहीं, दूसरे ज़िलों में बोली जाती है, वहाँ की क्षेत्रीय भाषा है। तो उसके प्रति दूसरे झारखंडी ज़िलों का भी कुछ रहता है कि हाँ हमारे ज़िले में नहीं बोली जाती, कहीं हमारे राज्य के दूसरे ज़िले ज़िलों में तो कम से कम बोली जाती है। तो इसी कारण से हो सकता है वो लोग अंगिका का नाम उतना नहीं लेते हैं। मतलब कि बहुत कम लोगों के वीडियोस में ही, बहुत कम वीडियोस में ही आप देखेंगे कि कोई अंगिका को भी बोल रहा है, नहीं तो ज़्यादातर लोग यही बोल रहे हैं कि Bhojpuri Magahi को हटाओ। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैं एक बात बता दूँ कि इसमें हम अंगवासी लोग इस आंदोलन या फिर इस जो मोर्चा इन्होंने निकाला हुआ है, इसका हम लोग विरोध नहीं करते हैं, इसलिए क्योंकि बोकारो और धनबाद ज़िले में मूलतः वहाँ की क्षेत्रीय भाषा अंगिका नहीं है। बोकारो और धनबाद ज़िले में का जो क्षेत्रीय भाषा है वो अंगिका वास्तव में नहीं है। तो वहाँ पे अंगिका को क्षेत्रीय भाषा का दर्जा देना ये Jharkhand सरकार वास्तव में गलत कर रही है। ऐसा नहीं है कि मैं अंगिका भाषी हूँ तो अंगिका के पक्ष में ही हमेशा बोलूँगा, हमेशा अंगिका के पक्ष में तो बोलता ही हूँ और बोलूँगा भी, लेकिन जो अनड्यू एडवांटेज किसी को नहीं मिलना चाहिए, जो उसका हक है उतना मिलना चाहिए। तो बोकारो और धनबाद में अंगिका और भोजपुरी वैसे भी क्षेत्रीय भाषा का दर्जा मिलना ये ठीक बात नहीं है। इसमें सबसे बड़ी बात ये है कि अंगिका और भोजपुरी को यदि हटा भी दिया जाता है तो नो गेन नो लॉस, मतलब कुछ अंगिका के लिए अभी गेन की स्थिति में है भोजपुरी और अंगिका दोनों, मगही भी, लेकिन हटा दिया जाएगा तो कोई मतलब नहीं। अरे जो हमारा है ही नहीं वो हमें ना मिले उससे थोड़ी कोई गम है। और झारखंडियों का कहना भी सही है इस चीज़ में। बात यहाँ पे अटकती है ये कि मगही और खोरठा को लेकर के जो विवाद है वो बहुत ज़्यादा अब मगहियों को उठाना पड़ेगा, इसलिए क्योंकि जब आप खोरठा जो वो लोग बोल रहे हैं आंदोलन में, मैं एक लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, उस खोरठा को आप सुनिए जो कि वो लोग बोलते हैं।
और उसके बाद फिर आप मगही को सुनिए। आप दोनों भाषा को खुद अपने स्तर से सुनिए। Jharkhand राज्य के हिसाब से दोनों भाषाएँ ही है, उस दोनों को आप सुनिए और उसके बाद फिर आप खुद निर्णय करिए कि क्या खोरठा मगही भाषा की बोली नहीं है। वास्तव में भाषाविदों का ये कहना है कि खोरठा मगही भाषा की ही एक रूप है, एक बोली है। और यदि आज Jharkhand राज्य अलग नहीं हुआ रहता तो मगही भाषा ही कहा जाता इस पूरे क्षेत्र में। मगही भाषा ही मतलब जो वो बोल रहे हैं, जो उनकी बोली है, उसको मगही का ही नाम दिया जाता। लेकिन चूँकि राज्य अलग हो गया तो अपनी एक अलग पहचान के लिए उन्होंने जो क्षेत्रीय जो वहाँ की बोली थी उस उसी को भाषा का दर्जा उन्होंने दे दिया। तो इससे ओवरऑल मगही को ही हैम्पर होना पड़ेगा, क्योंकि खोरठा को यदि भाषा का दर्जा मिल गया जाता है तो मगही केवल बिहार तक सीमित रह जाएगी। और Jharkhand में मगही भाषा होते हुए भी मगही को उसका हक नहीं मिल पाएगा। और इससे मगही बोलने वालों की जो संख्या है वो भी घट जाएगी। और दोनों दोनों भाषाओं का इसमें नुकसान होगा, क्योंकि केंद्र सरकार तो न मगही को इस कंडीशन में देगी भाषा का दर्जा, न खोरठा को देगी। खोरठा को तो वैसे भी नहीं मिलने वाला, करीब करीब मुझे लगता है बीस पच्चीस साल तक आगे। मगही को मिल सकता है, क्योंकि भोजपुरी भाषा बोलने वालों ने काफ़ी ज़ोर लगाया हुआ है इसको आठवीं अनुसूची में शामिल करवाने के लिए। तो जब इसे शामिल किया जाएगा तो अन्य बिहारी भाषाओं पर भी विचार किया जाएगा और अन्य भाषा के क्षेत्र के लोग भी उस आंदोलन में कूद पड़ेंगे, जैसे अंगिका मगही वाले भी। तो इसमें थोड़ा हो सकता है, लेकिन खोरठा का तो बहुत मुश्किल है, इसको मिलने वाला है नहीं। तो इसमें ओवरऑल मगही वालों को ही सोचना है कि बोकारो मतलब कि आप वैसे भी जब आप Bokaro Dhanbad जामताड़ा वगैरह के क्षेत्र में जाएँगे तो वहाँ पे आपको कई बिहारी काम करते हुए मिलेंगे, वर्कर हैं। और वो लोग एक ही भाषा में बात करते हैं मतलब कि हिंदी का बहुत कम ही उपयोग करते हैं, खासकर ग्रामीण क्षेत्रों में। और वहाँ पे कोई ऐसा भावना नहीं है कि तुम बिहारी हो, हम झारखंडी हैं या इस तरीके से कुछ। बड़े ही मेल मिलाप से लोग रहते हैं।
और झारखंडियों का तो जो Bokaro Dhanbad में आंदोलन हो रहा है, उनका यहाँ तक कहना है कि तुम इसे भाषा का दर्जा दो, प्रवासी भाषा का दर्जा दो, चाहे कुछ और का दर्जा दो, वो ठीक है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। तुम Bokaro Dhanbad में ज़िले की जिलेवार नियुक्ति करना ही चाहते हो तो प्रवासी भाषा का दर्जा दे करके करो, लेकिन क्षेत्रीय भाषा का दर्जा मत दो, क्योंकि क्षेत्रीय भाषा का दर्जा देने से क्या हो जाएगा, एक तरीके से आ, मतलब जो उन लोगों का क्लेम है कि इन ज़िलों का मतलब कि Jharkhand का फिर से बिहारीकरण होना शुरू हो जाएगा। तो यही बात है, उन्होंने जब अलग राज्य लिया है तो अलग पहचान के भी बहुत मुश्किल से झारखंडियों को मिल पा रही है। बड़े बड़े राज्यों में दिल्ली, बम्बई और गुवाहाटी, कलकत्ता और दक्षिण के कई सारे बड़े बड़े राज्यों में झारखंडियों को बिहारियों के नाम से ही जाना जाता है। आज तक बाईस साल होने जा रहे हैं Jharkhand को बनते हुए, फिर भी हालांकि अभी तो इक्कीस साल कुछ महीने ही हुए हैं, आ, अपना दो महीने, इक्कीस साल दो महीने कर, कर, करीब करीब। तो यही बात थी जो कि मैंने आपको इस वीडियो में बताई। तो इससे ओवरऑल मगही को ही जो होगा नुकसान, मगही को ही झेलना पड़ेगा। और इस बिहार Jharkhand के बंटवारे ने यदि सबसे ज़्यादा किसी को हैम्पर किया है किसी क्षेत्र को, तो वो मगध ही है, क्योंकि मगध का एक तो पहला काफ़ी बड़ा क्षेत्र चला गया Jharkhand में, दूसरा कि जो क्षेत्र Jharkhand में चला गया उन लोगों का कोई सेंटिमेंट नहीं जुड़ा हुआ है मगध या मगही या फिर मगध के पास्ट हिस्ट्री से। वो लोग झारखंडी से अपने आप को अटैच कर लिए। अंग प्रदेश के जो कुछ भी ज़िले गए हैं Jharkhand में, तो वो उतना नहीं हैम्पर हुआ है जितना मगध का, क्योंकि हमारे मतलब जो अंग प्रदेश के जितने भी ज़िले गए हैं वो मुश्किल से तीन चार ज़िले ही हैं, लेकिन मगध के काफ़ी ज़िले चले गए हैं। और भोजपुरी का तो खैर वैसे भी कोई मतलब ही नहीं है। तो इसी के साथ मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भागलपुर, जय अंग प्रदेश, अंगिका भाषा जिंदाबाद।